Hello guys, welcome to my youtube channel unique English grammar. आज मैं आपको adverb clause of manner, adverb clause of manner विधि सूचक क्रिया विशेषण के बारे में बताऊंगा। ये सिक्स नंबर पार्ट है। When a simple sentence is joined to other sentence, जहां हम एक सिंपल सेंटेंस को दूसरे सिंपल सेंटेंस से जोड़ते हैं, So the manner of happening of the verb, वह वर्ब अर्थात कार्य के होने की विधि बताए, ऑफ द अदर सेंटेंस, दूसरे सेंटेंस की, is it called adverb clause of manner, उसे हम Adverb clause of manner कहते हैं। तो इन क्लॉजों से कार्य विधि को प्रकट करते हैं, इनकी कार्य करने की विधि को प्रकट करते हैं। एग्जाम्पल से देखें, ही सॉल्व द सम, उसने सवाल हल किया। As the teacher had explained, जैसा शिक्षक ने उसे समझाया। They will paint the house, way paint को, वो सॉरी, वे घर को पेंट करेंगे। As I have told them, जैसा मैंने उन्हें निर्देश दिया है। एन ऑनेस्ट मैन स्पीक्स, एक ईमानदार व्यक्ति बोलता है जैसा वह सोचता है। As he thinks. It is true so far as I know, जहां तक मैं जानता हूं, जहां तक मैं जानता हूं वैसा ही सच है। क्लीन द रूम, कमरा साफ करो। As I cleaned it yesterday, जैसा मैंने इसे कल साफ किया था। She did not look after my son, उसने मेरे बेटे की देखभाल नहीं की। As she had promised to do, जैसा उसने देखभाल करने का वचन दिया था। एज you so, जैसा बोओगे, सो शैल you reap, वैसा काटोगे। यह एक कहावत है, जैसी करनी वैसी भरनी। राइट एन एसे, एक निबंध लिखो। As your teacher had told you, शिक्षक ने जिस प्रकार कहा है वैसा ही निबंध लिखो। तो गाइस, यहाँ मैंने आपको एज से जोड़ना, यानी कि किसी भी कार्य की विधि को व्यक्त करने के लिए हम उन्हें एज से जोड़ते हैं, इसीलिए इन्हें हम Adverb clause of Manner कहते हैं। नेक्स्ट टू सेंटेंस हम आपको और बता रहे हैं, ध्यान से देखिए। You can talk, तुम बात कर सकते हो। एज you like, जैसा तुम चाहो। फादर कुड नॉट वर्क, पिताजी कार्य ना कर सके। As he wanted to do, जैसा वो करना चाहते थे। तो गाइस, आज मैंने आपको Adverb clause of Manner में कार्य करने की विधि को बताया है। तो आज का टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। इसी के साथ आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। अगले टॉपिक में मैं एक नए clause के साथ आऊँगा। जय हिंद, जय भारत।